हेलो स्टूडेंट, करते हैं क्लास 12 एक्सरसाइज 9.6 क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन है 18 और 19 करते हैं इस वीडियो में। तो the integrating factor of the differential equation x dy upon dx minus y equal to 2x square is, तो इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालना है और ऑप्शन दे रखा है हमारे पास, ठीक है। तो क्या पहले तो टाइप लिखते हैं, तो dy dx की फॉर्म होगा, x को डिवाइड कर देंगे सबसे, तो x से डिवाइड कर देंगे तो क्या हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा dy upon dx minus क्या हो जाएगा y upon x equal to x गया 2x, तो p आ जाएगा -1 अपॉन x, q आ जाएगा 2x। तो अब निकालते हैं इंटीग्रेटिंग फैक्टर। इंटीग्रेटिंग फैक्टर होता है e का p dx, तो e p है हमारा -1 अपॉन x dx, e ऐसे रहेगा -1 अपॉन x का होता है log x, e ऐसे ही रहा, माइनस वहाँ जाएगा तो हो जाएगा log x की पावर -1, इसे ये cancel, 1 upon x minus x का -1 है मतलब 1 अपॉन x, तो 1 अपॉन x कौन सा ऑप्शन है, 1 अपॉन x है, 1 अपॉन x है हमारा सी ऑप्शन, तो आंसर हो जाएगा इसका सी। क्वेश्चन 19 देखते हैं, the integrating factor of the differential equation 1 minus y square dx upon dy plus y x equal to a y, तो ऑप्शन दे रखे हैं, इसका भी इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालना है। तो उसमें इसमें क्या अंतर था, वो dy upon dx है, dx upon dy की फॉर्म में है, तो इसका क्या होता है dx upon dy equal to में plus p x equal to q, ठीक है। तो यहाँ dy dx है, इससे डिवाइड कर देंगे सबको, सबको 1 माइनस वाई स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे, इसको भी 1 माइनस वाई स्क्वायर से, इसको भी 1 माइनस वाई स्क्वायर से, तो ये कट जाएगा, तो हो जाएगा dx upon dy plus x की टर्म होती है तो y को अलग कर देते हैं into x equal to a y upon 1 minus y square. तो ये क्या होगा हमारे पास p, तो p हो जाएगा y upon 1 minus y square, q हो जाएगा a y upon 1 minus y square, जो भी टर्म इक्वल टू के बाद आती है। अब निकालते हैं इंटीग्रेटिंग फैक्टर, ये होगा e, उस केस में क्या था ई पी डी एक्स, इस केस में क्या होगा E P D Y, E तो पूरा p की वैल्यू डाल देंगे y upon 1 minus y square d y। अब यहाँ देखो, यहाँ 1 माइनस वाई स्क्वायर है, तो अगर हम इसको t put करें, 1 माइनस वाई स्क्वायर को t put करते हैं तो minus 2y d y equal to d t होता है, ऊपर y है तो y D Y को यहाँ रखते हैं, माइनस dt upon 2 यहाँ आएगा, तो ये आ जाएगा। तो करेंगे e minus integration किया, माइनस बाहर आया dt upon 2, ये भी बाहर आया, नीचे 1 प्लस 1 माइनस वाई स्क्वायर इसकी जगह लिख देंगे t, ये हो गया, y D Y की जगह dt आई है। इसको सॉल्व करते हैं तो e minus 1 upon 2, 1 upon 2 का आ जाएगा log t, 1 upon t का log t ये आ गया। फिर e Log t minus 1/2 इसके ऊपर जा जाएगा, लॉग की प्रॉपर्टी, ई से लॉग कैंसिल, टी का -1/2 यानी 1 अपॉन टी का 1/2। और टी कितना था हमारे पास, टी था 1 प्लस 1 माइनस वाई स्क्वायर, तो आएगा 1 अपॉन 1 माइनस वाई स्क्वायर का 1/2, ये हो गया इंटीग्रेटिंग फैक्टर। और 1/2 मतलब रूट 1 अपॉन 1 माइनस वाई square का रूट, ये हो गया हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर। तो देखो ऑप्शन कौन सा है इसका, 1 माइनस वाई स्क्वायर का रूट, यानी ऑप्शन डी है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी।